नमस्कार। आदर्श शिक्षण संस्थान द्वारा आयोजित ऑनलाइन शिक्षण में सभी भैया बहनों का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। आज हम कक्षा सप्तमी में व्याकरण का बिंदु समास पढ़ेंगे। सबसे पहले हम समास शब्द का शाब्दिक अर्थ और परिभाषा देखते हैं। समास। समास का अर्थ है संक्षेप या संक्षिप्त करना। इसमें विभक्तियों का लोप करके शब्दों को छोटा बनाया जाता है। हमारे सामने किसी भी तरह का एक वाक्य या पद आता है, उसके अंदर विभक्तियों का लोप करके, यानी उन विभक्तियों को हटा करके, लोप का मतलब है उन विभक्तियों को हम हटा करके और एक नए शब्द का निर्माण करते हैं या उसका छोटा रूप बनाते हैं, उसे समास कहते हैं। उसमें विभक्तियों को हटा दिया जाता है। विभक्तियाँ हमने पढ़ी है, यही कर्ता ने कर्म को, करण से, तो इन विभक्तियों को हटा करके और उस समस्त पद को छोटा कर दिया जाता है, संक्षिप्त कर दिया जाता है, संक्षेप में लिखा जाता है। जैसे हमारे सामने उदाहरण है, मानस का मंदिर, तो इसका पद बनेगा, सामासिक पद बनेगा मानस मंदिर, यानी कि इसमें का विभक्ति को हमने हटा दिया। दूसरा उदाहरण देखिए, जेब के लिए खर्च, यानी शब्द क्या बनेगा, अपना पद क्या बनेगा, जेब खर्च। जेब खर्च यानी हमारा जो हाथ खर्च होता है, जेब के लिए जो खर्च होता है, ठीक है ना, के लिए विभक्ति का यहाँ पर लोप हो जाएगा। इसी तरह से बच्चों देखो, मैं आपके सामने एक वाक्य पढ़ूंगी और आपके सामने देखो उस वाक्य में अलग शाही से शब्द छपे हैं, पिंक कलर की शाही से शब्द छपे हैं, वो सब सामासिक पद हैं, अलग अलग समास उनमें आए हैं। तो सबसे पहले हम इस वाक्य को पढ़ते हैं।
लोकपालक राम ने बंदर भालुओं के साथ दस मुख का यथाशक्ति विनाश करके त्रिभुवन में सुयस फैलाया। अब देखिए, मैंने पहले ही बताया आपको कि कुछ शब्द आपको यहाँ पर पिंक दिख रहे हैं, ये कुछ ना कुछ इनमें अलग-अलग समास आया हुआ है। तो इस वाक्य में लोकपालक, बंदर भालू, दस मुख, यथाशक्ति, त्रिभुवन तथा सुयस शब्दों से स्पष्ट है कि ये दो पदों से मिलकर संक्षिप्त हो गए हैं, परंतु सभी पदों की अपनी अपनी विशेषता है। किसी पद में विभक्ति का लोप है तो किसी का पहला पद और किसी का अंतिम पद प्रधान है। हमें थोड़ी बहुत जानकारी तो ये है ही है कि प्रत्येक समास की अपनी अपनी विशेषता होती है। कोई समास ऐसा होता है जिसमें पहला पद प्रधान होता है, कोई समास ऐसा ऐसा होता है जिसमें दूसरा पद प्रधान होता है, कोई समास ऐसा होता है जिस जिसका पहला पद संख्यावाचक होता है, और कोई समास ऐसा होता है जो जिसमें दोनों ही पद का अर्थ, दोनों ही पद प्रधान नहीं होकर के तीसरा अलग ही उसका अर्थ निकलता है। तो इसकी विस्तृत जानकारी भी हम देखेंगे। तो यहाँ पर किसी पद में इसमें बताया कि किसी पद में विभक्ति का लोप है, किसी का पहला पद प्रधान है, किसी का अंतिम पद प्रधान है, और किसी में दोनों ही पद मिल करके तीसरा अर्थ दे रहे हैं, और किसी में संयोजक शब्द लुप्त है, यानी कि दोनों को जोड़ने वाले। तो किसी में उपसर्ग लगाकर उसकी विशेषता प्रकट हो रही है, जैसे लोकपालक, ठीक है ना। तो लोकपालक आपके सामने ये शब्द है। तो लोकपालक में के विभक्ति का लोप होगा। लोक के पालक, लोक यानी संसार, संसार के पालनहार कौन है? भगवान श्री राम। तो यहाँ पर के विभक्ति का क्या हो गया है? लोप हो गया है। दूसरा अपना जो सामासिक पद है वो है इस वाक्य में आया हुआ बंदर भालू। तो इसमें बंदर और भालू यानी कि और एक संयोजक पद है उसका यहाँ पर लोप हुआ है। फिर है दस मुख। तो दस मुख दस मुख किसके हैं? हम सबने रामायण देखी है, हम सबको पता है। दस मुख मुख को आनन भी कहते हैं। तो इसका शब्द बनेगा जैसे कि दशानन, यानी दस है आनन, जैसे कि आनन का अर्थ होता है मुख। तो दस मुख कौन है? रावण। दस मुख किसके हैं? रावण के। यथाशक्ति यथाशक्ति का हम समास विग्रह करते हैं तो अपने सामने शब्द बनता है शक्ति के अनुसार। हम बोलते भी कई बार, बोलचाल की भाषा में भी इसको बोलते हैं कि सभी व्यक्ति अपनी यथाशक्ति कार्य करे, यथाशक्ति अनुसार कार्य करे, यानी कि शक्ति के अनुसार। यथाशक्ति का अर्थ क्या है? शक्ति के अनुसार। तो ऐसे शब्द हैं ये यथा जो शब्द है, कई शब्द ऐसे आते हैं जो हमेशा अव्यय होते हैं, उन पर उन पर लिंग, वचन, कारक, काल का कभी कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। अ अव्यय का मतलब होता है, देखो व्यय व्यय का मतलब होता है घटना, ठीक है ना। व्यय का मतलब होता है खर्च करना भी होता है, घटना। और अव्यय यानी जिसका कभी व्यय नहीं होता है, विघटन नहीं होता है, कारक का, लिंग, वचन का, इन शब्दों के ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। अगला शब्द है अपना त्रिभुवन। जो वाक्य में शब्द आए हैं, पिंक शाही से जो शब्द छपे थे, मैं उन्हीं को ही बता रही हूँ आपको। तो त्रिभुवन, पहला पद इसमें संख्यावाचक है और दूसरा पद प्रधान है। जैसे त्रि, अभी त्रि का मतलब यहाँ पर तीन, तीन से संख्या बता रहा कि तीन, त्रिभुवन संख्या, त्रि संख्यावाचक शब्द है और भुवन दूसरा शब्द पद है वो प्रधान है। इस, इस संपूर्ण पद की जो प्रधानता है वो भुवन शब्द में छिपी हुई है। सुयश, अब इसमें देखो उपसर्ग लग गया है, सु यश एक शब्द है तो नया शब्द क्या बन गया? सुयश। तो इसमें विशेषण और विशेष्य, इस तरह से अलग-अलग समास की अलग-अलग विशेषता है। अब कुल समास कितने हैं? तो हम देखते हैं कि इस प्रकार से समास के कितने भेद हुए? छह भेद होते हैं।
पहला है तत्पुरुष समास, दूसरा है द्वंद्व समास, तीसरा है द्विगु समास, चौथा है कर्मधारय समास, पांचवा बहुव्रीहि समास और छठा है अव्ययीभाव समास। इस तरह से बच्चों हमारे ये छह समास है और इन छह समास की अगले वीडियो में हम परिभाषा और उदाहरण देखेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।